आज 11 सितंबर 2022 अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज्ड कोर्स है 8 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे, नाइन्टी टू की मुरली चल रही है। आज टाइटल है ब्रह्मा बाप से प्यार है, ब्रह्मा बाप से प्यार की निशानी है अव्यक्त फरिश्ता बनना। जैसे ब्रह्मा बाबा कर्मातीत हुए, अव्यक्त फरिश्ता बने, तो बाबा कहते मुझसे अगर तुमको प्यार है, सच्चा प्यार है, दिल का प्यार है, दिखावे का प्यार नहीं, निभाने का प्यार है, उसकी निशानी है अव्यक्त फरिश्ता बनना। प्यार करना नहीं, बाबा ने कहा। प्यार तो दुनिया में बहुत करते हैं। जब शादी नहीं होती ना, पहले पहले क्या करते हैं, हम तुम्हारे लिए चांद से तारे तोड़ के ले आएंगे, इतना प्यार दिखाते हैं। और बाबा ने कहते हैं निभाना है, वो करके दिखाना है वो, ठीक है ना। ऐसा प्यार बाबा चाहते हैं कि अव्यक्त बन जाओ। मीन्स व्यक्त में अव्यक्त बनना, मीन्स व्यक्त में अपनी देह, देह के संबंध, देह की दुनिया और पुराने संस्कार टच ना हो। ये है अव्यक्त फरिश्ता बनना। ऐसे बाबा को प्रैक्टिकल चाहिए। तो प्रैक्टिकल में बाबा आज सारी मुरली प्रैक्टिकल की है। आज बाबा ने कहा तुम कितने प्रैक्टिकल हो, आज अपनी प्रैक्टिकल की दास्तान सुनो कि तुम सबसे लकी हो कि तुम डायरेक्ट मेरी रचना हो। निराकार में भी तुम डायरेक्ट मेरी रचना हो और ब्रह्मा के द्वारा मनुष्य सृष्टि की स्थापना की, इसमें भी तुम डायरेक्ट रचना हो।
डायरेक्ट रचना <clears throat> और दुनिया वाले हैं इनडायरेक्ट रचना। आप परम पिता परमात्मा की डायरेक्ट संतान हो, वो धर्म पिताओं की डायरेक्ट स्थान है। आप आदि रचना, आदि में रचना किसके द्वारा की? ब्रह्मा के द्वारा, उसकी रचना हो, और बाकी धर्म स्थापक उनके धर्म स्थापक की रचना है। फर्क कितना है। आप बाप के साथ जड़ में बीज के साथ हो, आप ही तने में जाते हो, बाकी धर्म तने में नहीं है, टाल टालियों में है। तो कितना अंतर है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में, संबंध में कितना फर्क है। तो आप डायरेक्ट शिववंशी व ये कहो साथ साथ कौन हो? आदि देव ब्रह्मा की रचना। आप डायरेक्ट में आदि देव ब्रह्मा की रचना हो, बाकी आदि देव ब्रह्मा की रचना नहीं कहलाएंगे। तो कितना फर्क है। तो कहने का भाव क्या बाबा का? ये नशा रखना है आज हमने, नशा रहना चाहिए। और नशे में भी दुनिया के अंतर है, जो हमें नशा रह सकता दुनिया को नहीं रह सकता। फिर प्राप्ति में भी अंतर है, हमारी डायरेक्ट प्राप्ति और सर्व प्राप्तियां हमारे को मिलनी है और बाकी को हमारे से मिलनी है, इनडायरेक्ट मिलनी है। डायरेक्ट तो हम लेंगे, हमसे वो लेंगे आगे आगे। कितना फर्क है आप में और बाकी धर्मों में। <clears throat> ये तो बाबा का डायरेक्ट में। फिर भक्ति मार्ग में बाबा ने एक्सप्लेन किया, भक्ति मार्ग में भी कितना फर्क है। आप पहले शिव की पूजा स्टार्ट करते हो, बाकी तो डायरेक्ट पहले शिव की पूजा नहीं करते हैं, है ना। जो शिव जो पूजा भी करते हैं वो शिव शंकर को एक मान लेते हैं, तो शंकर की ही पूजा करते हैं, <clears throat> वो भी इनडायरेक्ट हो गए।
तो ऐसे ऐसे बाबा ने बताया हम सब में हम फर्क है। नहीं, वो सूक्ष्म में देवताओं की पूजा करते हैं, ब्रह्मा विष्णु शंकर देवताएं हैं, उनकी पूजा करते शुरू कर शुरू से करते हैं, निराकार शिव की शुरुआत नहीं करते। तो कितना फर्क है, भक्ति मार्ग में फर्क, डायरेक्ट में भी लेने में भी फर्क। और फिर उनको सिर्फ वर्षा मिलता है, हमें वर्षे के साथ साथ जीवन मुक्ति भी मिलती है। फिर जीवन मुक्ति मिलती है, उनको भी मिलती है, पर आपको सतयुग त्रेता में कंप्लीट मिलती है। उनको द्वापर में जब आएंगे एक बार उनकी स्टेज सतो प्रधान होगी और साथ साथ तमो प्रधान भी होंगे। यानी हम गोल्डन और सिल्वर एज में आएंगे, पर वो गोल्डन सिल्वर में नहीं आएंगे। वो द्वापर में थोड़ा सा गोल्डन एज जैसी खुशी लेंगे, पर वो तमो प्रधान भी बनेंगे, दुखी भी उतना ही होंगे। तो कितना फर्क है दोनों में। तो नशा, आज बाबा कहते हैं इसका नशा चढ़ना चाहिए। तो नशा जो आपका है वो कभी हंड्रेड परसेंट होता है, कभी फिफ्टी परसेंट। क्यों? क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि आप तो फलक से कहते हो ना, हम तो डायरेक्ट रचना है, तो संपूर्ण बनना है आपने। डायरेक्ट कैसे बनोगे, सब प्राप्ति कैसे होगी? संपूर्ण बनना है। पर संपूर्ण बनने में बाबा ने क्या देखा, क्या प्रॉब्लम आ रही है? चाहिए चाहिए की रट लगा देते हो, ये चाहिए ये चाहिए। बाबा ने कहा ये चाहिए चाहिए शब्द छोड़ दो, ठीक है, ये चाहिए चाहिए शब्द छोड़ दो। क्योंकि चाहिए चाहिए का गीत भी गीत भी गाते हो तो गीत भी कितना टाइम लेता है, तीन मिनट या पाँच मिनट। आपको तो एक वर्ष दिया तपस्या, क्या एक वर्ष और देंगे फिर कहोगे और चाहिए। फिर बाबा ने कहा करना क्या है फिर, आप खाली योगी नहीं हो, आप कौन हो? कर्म योगी। तो कर्म योगी हो तो सेवा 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 करनी है, कि जब सेवा होगी तभी तो मेवा मिलेगा। तो यथार्थ मेवा क्या है? जब सर्व की सेवा में स्व की सेवा भी समाई हुई है। ऐसे ना हो सर्व की सेवा करो, अपनी स्व सेवा के लिए समय ही ना मिले।
अगर सेवा में सफलता नहीं है तो याद रखो कि स्व सेवा में अलबेले हो गए हो। फिर सेवा में मेहनत लगेगी, खर्चा लगेगा, थकावट फील होगी। ठीक है, तो कितना सुंदर बाबा ने कहा। फिर करना क्या है? तो बाबा ने कहा प्लान बनाओ, फिर प्लानिंग करो। पर जब प्लान बनाने हैं तो बिल्कुल स्वच्छ बुद्धि से बनाओ। स्वच्छता बुद्धि में चाहिए। स्वच्छता क्या है कि मैं मेरापन बुद्धि में ना आए, फिर प्लानिंग करो। यानी प्लानिंग के लिए क्या है, प्लेनता क्या है, शुभ भावना शुभ कामना चाहिए हर एक के लिए। पर शुभ कामना शुभ भावना का बेस क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट बेस है कि निमित्त भाव और निर्माण। मैं निमित्त हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि मुझे भगवान ने निमित्त बनाया है, मैं उसका इंस्ट्रूमेंट हूँ, उसने मुझे चूज़ किया है, उसने मुझे सेलेक्ट किया है इस सेवा के लिए। इसमें मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, मेरी कोई कमाल नहीं है, उसकी कमाल है। ये निमित्त इस बना। और निर्माण, मैंने सबका निर्माण करना है, मुझे उसने करण करावन हार बाबा है, मुझे उसने निमित्त बनाया सबका निर्माण करने के लिए, और निर्माण के लिए निर्माण बनना है। निर्माण मीन्स मुझे <clears throat> egoless, यानी मुझे कोई मान शान नहीं चाहिए, मुझे सबको मान देना है। ये ऐसे प्लेन बुद्धि बनके प्लानिंग करो। होता क्या है, <laughs> फिर बाबा ने रिजल्ट दी कि मान लो आप 9 रतन का कुछ बन-, अंगूठी बनाते हो, उसमें अगर 8 रतन प्योर हैं, एक रतन भी अगर झूठा होगा तो चलेगा? क्यों नहीं चलेगा? एक ही रतन है बाबा, अगर एक रतन भी किसी को पता लग गया कि झूठा है तो 8 रतन जो प्योर लगा है ना उस पर भी डाउट करेगा कि ये भी शायद आर्टिफिशियल ही होंगे। इसलिए एक भी कमी ना रह जाए, मैं मेरे की भी कमी ना रह जाए, ऐसी प्लानिंग करनी है। <clears throat> फिर प्लान, ऐसा प्लान करके प्लानिंग करनी है। कितना सुंदर तरीके से बाबा ने बोला, मिक्सचर नहीं होना चाहिए, मिक्सिंग नहीं होनी चाहिए, उससे नुकसान हो जाता है। प्लेन होगी बुद्धि तो कम से कम सफलता ज़्यादा ना हो, कम से कम नुकसान तो नहीं होगा ना।
तो अब क्या करना है? पांच तत्व भी आपका इंतजार कर रहे हैं कि कब प्रकृति को सतो प्रधान बनाएंगे। तो करना क्या है? ब्राह्मण है, अब ब्राह्मण सो फरिश्ता और फरिश्ता सो देवता बने। प्रकृति भी चाहती है हम इस समय दिल व जान सिक व प्रेम से आपकी सेवा करें। तो इसलिए पुराना दुनिया, पुराने संस्कार, पुरानी दे दे के संबंध सब भूल जाओ। इनसे कोई आकर्षण का रिश्ता और छोड़ना नहीं है किसी को, कोई आकर्षण का रिश्ता ना हो। तो ऐसा बनना है। उसके लिए बाबा ने कहा ज्ञानी आत्मा तो हो, योगी आत्मा भी बनना है। तो उसके लिए बाबा ने कहा अटेंशन रखना है, दस गुना अटेंशन रखो, अंडरलाइन करो और परिवर्तन हो करके दिखाओ। ठीक है। तो ऐसे ऐसे बाबा ने कहा ये यथार्थ प्यार है। तो कईयों ने बोला कि बाबा कई लोग को से प्रॉब्लम आती है। बाबा ने कहा चलो 95% भी मार्क्स ले लो। फिर कहते हैं बड़ों से भी तो कई नाराज़ होते हैं, कोई गिला शिकवा होता है। बाबा ने कहा बड़ों से गिला शिकवा क्यों है? आज बाबा ने कहा गिला शिकवा क्यों होता है? क्योंकि उन्होंने जजमेंट देनी होती है कि क्या करना है। अगर एक को जजमेंट देंगे, हाँ अच्छा कहेंगे, दूसरे के लिए ना तो करनी पड़ेगी। इसलिए जिनको किसी काम के लिए ना कर दी वो अगेंस्ट हो जाते हैं। इसका मतलब वो नहीं है कि बड़े रॉन्ग है। जजमेंट में एक तो एक को पक्ष में तो जाएगा ना, जिनके पक्ष में नहीं गया वो नाराज़ हो जाएंगे, है ना। तो इसलिए नाइन, इसलिए बाबा ने कहा चलो ऐसा भी जजमेंट आपको देनी पड़ी तब भी 95% तो आपको सब कहे कि हाँ जी बहुत अच्छे हैं, सब आपकी प्रेज करें। तो ऐसे बाबा ने बोला आज चलना है, ये है सच्चा प्रेम। बिल्कुल आज हम क्या प्रैक्टिस करेंगे, मैं ये शरीर नहीं हूँ, मैं तो अव्यक्त लाइट का फरिश्ता हूँ। अव्यक्त फरिश्तों की चाल चलनी है, अव्यक्त फरिश्ता होके सब कर्म करने हैं। ठीक है। फिर बाबा ने वरदान में बोला चाहिए क्या? कंट्रोलिंग पावर। आपकी मन बुद्धि को जहां रोकना चाहो वही रुक जाए, इधर उधर का कोई थॉट ना आए। यानी तूफान जितनी तूफान भी आ जाए तब भी उसको भी सात गुणों से तोहफा बना दो, उसे कहेंगे यथार्थ योगी।
तो आज हम यथार्थ योगी बनेंगे, बिल्कुल फरिश्ते की चाल चलेंगे। उसके लिए विघ्न आएंगे पर विघ्न प्रूफ बनना है। विघ्न प्रूफ बनने के लिए योग युक्त और युक्ति युक्त कर्म करने हैं, तरीके से कर्म करने हैं। जो बाबा ने मेथड सुनाए हैं वैसे कर्म करने हैं और उसकी याद में कर्म करने हैं, उसको साथ रख के कर्म करने हैं। ठीक है, तो आज की मुरली का सार है। अभी हम सुनेंगे विस्तार से। सार सुनाया तो अभी विस्तार सुनेंगे। टाइटल है ब्रह्मा बाप से प्यार की निशानी है। क्या निशानी है? अव्यक्त फरिश्ता बनना। अव्यक्त फरिश्ता बनना। यहाँ बैठे हो बिल्कुल लगे हड्डी मांस का शरीर नहीं है, लाइट आत्मा के रूप में बैठो। अव्यक्त हो गए हम। दे दे की दुनिया कोई भी आए, दे की दुनिया नहीं देखनी है। देह का विस्तार बिल्कुल नहीं, कोई भी संस्कार काम ना करे, बिल्कुल अव्यक्त फरिश्ता बनकर के मुरली सुनोगे तो लास्ट तक अव्यक्त फीलिंग काफ़ी आ जाएगी। तो आज बेहद का बाप अपनी आदि शुरू की श्रेष्ठ डायरेक्ट रचना को देख रहे हैं। कौन बैठे यहाँ पर? आदि श्रेष्ठ डायरेक्ट रचना, यानी ब्राह्मण आत्माएं डायरेक्ट शिववंशी ब्रह्मा कुमार और कुमारियां हैं। तो ब्राह्मण आत्माएं, ब्राह्मण आत्माएं आदि देव की आदि रचना हो। आदि देव कौन है? ब्रह्म बाबा। उसकी आदि शुरू शुरू की रचना हो। इसीलिए, इसीलिए कल्प वृक्ष में ब्राह्मण फाउंडेशन अर्थात जड़ में दिखाए गए हैं। हम सभी तपस्या करें ना जड़ों में, अपना स्थान देखा है ना कल्प वृक्ष में। तो वृक्ष में आप जैसा जैसे बाबा बोले ना वैसा वैसे विजन बनाओ। कल्प वृक्ष से बैठ जाओ, ऊपर उल्टा जाना ना, ऊपर बाबा है उसके साथ बैठे हैं।
तो वृक्ष में आप आदि रचना बीज के समीप जड़ में दिखाए गए हो। बैठ के जड़ में, बाबा के साथ बैठे बीज के साथ, इसलिए डायरेक्ट रचना हो। अन्य आत्माएं डायरेक्ट मात पिता या ये को शिव बाप और ब्रह्मा माता, अर्थात डायरेक्ट परमात्म रचना नहीं है। परमात्मा ने ब्रह्मा के द्वारा ही रचना रची, बाकी डायरेक्ट नहीं है। आप डायरेक्ट मात पिता की रचना हो, फर्क है ना। आप आदि रचना और अन्य धर्म आत्माओं की रचना दोनों में अंतर है। आप परमात्म रचना अपने रचता मात पिता दोनों को अच्छी तरह से जानते हो। निराकार रूप में भी जानते हो, टॉप पे है, और मनुष्य सृष्टि में ब्रह्मा बाबा ये भी टॉप पर है। अन्य धर्म की आत्माएं आप तने से निकली हो, आप जड़ भी हो और तना भी हो। संगम पर आ गए हम जड़ों में, सतयुग त्रेता में तना आ गया, उसमें हम ही है। <clears throat> ब्राह्मण रूप में वृक्ष की जड़ में हो और देवता रूप में वृक्ष के तना हो। और सभी धर्म, और सभी धर्म आप तना से निकलते हैं। आप तना निकला, उसकी टाल टालियां हैं बाकी सब धर्म वाले। तो आप डायरेक्ट रचना का कितना महत्व है, कितनी इंपॉर्टेंस है आपकी। डायरेक्ट बीज के साथ संबंध है, उन्हों का इनडायरेक्ट संबंध है, आपका डायरेक्ट संबंध है। आप सभी रूहानी नशे से कहेंगे कि हम परमात्म संतान है। क्या नशे से कहेंगे? क्या कहेंगे? हम परमात्म संतान हैं। और जो भी धर्म वाली आत्माएं आती हैं वो सभी अपने को क्रिश्चियन, बौद्धि, इस्लामी कहलाएंगी। डायरेक्ट शिववंशी व आदि देव ब्रह्मा की रचना नहीं कहलाएंगी।
क्राइस्ट वंशी क्रिश्चियन कहेंगे, धर्म पिता क्राइस्ट के क्रिश्चियन है, यही जानते हैं। वो सभी धर्म पिता के वंश है, वो उनकी प्रोजनी है। आप और आप क्या कहेंगे? हम डायरेक्ट परमात्मा के वंशावली हैं। तो धर्म पिता और परम पिता, वो धर्म पिता और परम पिता, सुप्रीम फादर, कितना अंतर है। डबल विदेशी क्या समझते हैं? परम पिता के हो या धर्म पिता के हो? परम पिता के अर्थात डायरेक्ट रचना होना, तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में कितना अंतर है। नशे में भी अंतर है तो प्राप्ति में भी अंतर है, है ना। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में नशे में भी अंतर है और प्राप्ति में भी अंतर है। इसीलिए भक्ति मार्ग में भी इनडायरेक्ट अपने ईष्ट द्वारा बाप को याद करते हैं। अगर कोई शिव भगत भी है, बहुत लोग कहते हैं हम तो शिव को ही मानते थे जी, अगर कोई शिव भगत भी है तो वो भी शिव शंकर एक मान करके याद करते हैं। तो इनडायरेक्ट हो गया ना। जानते भी हैं कि राम का भी रामेश्वर है, रामेश्वर है जो मंदिर है वहां पर लिखा है राम का ईश्वर, वहां पर शिवलिंग स्थापन किया है कि राम का भी कोई ईश्वर है, राम भी भगवान नहीं है, है ना। राम का भी रामेश्वर है, लेकिन फिर भी याद राम को ही करेंगे। तो भक्ति इनडायरेक्ट हो गई ना। क्यों? क्योंकि भगत आत्माओं की रचना भी पीछे की आत्माएं हैं। आप डायरेक्ट परमात्म वंशी आत्माएं हो। द्वापर में भक्ति भी करते हो तो बिना पहचान के भी पहले शिव बाप की भक्ति करते हो। सबसे पहले शिवलिंग बनाया, उस बाप की ही पूजा की। तो ब्रह्मा विष्णु शंकर ये सूक्ष्म देवताओं की पूजा बाद में शुरू होती है, आदि में नहीं, है ना। पहले शिवलिंग शिव की पूजा की, फिर त्रिमूर्ति की पूजा की, फिर अलग-अलग पूजा की।
तो अन्य आत्माएं रचना भी इनडायरेक्ट आत्माओं द्वारा है और भक्ति में भी इनडायरेक्ट भक्ति है। आप डायरेक्ट भगत हो, इनडायरेक्ट नहीं, अर्थात शिव की पूजा ही आरंभ करते हो। तो आगे आप डायरेक्ट में, हम इनडायरेक्ट में तो नहीं है। तो अब तो प्राप्ति में भी देखो, आप डायरेक्ट आत्माओं अर्थात डायरेक्ट रचना को अनेक जन्मों के लिए वर्षा जीवन मुक्ति का मिलता है। अन्य आत्माओं को जीवन मुक्ति का वर्षा इतने समय का नहीं मिलता। जीवन में मुक्त हो भी हो जाएंगे, दुखों से मुक्त हो भी हो जाएंगे जो ऊपर से आत्माएं आएंगी, पर इतनी देर का नहीं मिलता। यानी आपकी जीवन मुक्ति आधा कल्प चलती है, सतयुग त्रेता तक चलती है, और अन्य आत्माओं को जीवन मुक्ति और जीवन बंध दोनों ही आधा कल्प के अंदर मिलता है। मुक्त भी हो जाएंगे दुखों से और दुखी भी रहेंगे सिर्फ आधा कल्प के लिए। वो भी द्वापर से आदि वाली आत्माओं को, जो शुरू से द्वापर में आई ना, उनकी बात है। और लेट आने वाली आत्माओं को तो थोड़े जन्मों में ही दोनों ही प्राप्ति होती है, है ना। लास्ट जन्म की जो आत्मा होगी ना, वो एक ही जन्म में जब पैदा होगी तो बहुत आलीशान पैदा होगी, धीरे धीरे गिरती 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 लास्ट में बहुत बुरा हाल होगा उसका। लोग कहेंगे देखो कहाँ रईस था, क्या क्या हो गया इसका, यानी कि लास्ट की आत्माएं हैं। एक ही जन्म में चारों स्टेजेस में गुजरेगा, सतो प्रधान, सतो रजो तमो में तमो प्रधान बनेगा। तो और विशेषता यही है कि आपकी जीवन मुक्ति अर्थात गोल्डन सिल्वर एज चक्कर के भी गोल्डन सिल्वर समय पर प्राप्त होती है। समझे ना? जब गोल्डन एज होगी, सतयुग होगा, तब हमें प्राप्ति मिलती है। आपकी गोल्डन एज है तो युग भी गोल्डन एज का है, यानी और प्रकृति भी गोल्डन एज है, पांच तत्व भी गोल्डन एज है। चक्र को अच्छी तरह से जानते हो ना, और अन्य आत्माओं की जब गोल्डन एज है तो युग कॉपर एज या आयरन एज है। युग तो कलयुग ही होगा। कॉपर एज में उन्हों की गोल्डन एज है और आपकी गोल्डन एज में गोल्डन एज है। कितना अंतर हुआ नहीं? जब हम सतयुग में होंगे प्रकृति भी बहुत बढ़िया होगी, सब चीजें बढ़िया मिलेगी हमारे को। कितना अंतर हुआ। आप सतो प्रधान हैं तो प्रकृति भी सतो प्रधान है। वो रजो प्रधान प्रकृति में सतो प्रधान स्टेज का अनुभव करते हैं। अब कलयुग में सोचते मतलब सब कुछ है, क्या सुख है? पैसा है तो हेल्थ नहीं है, हेल्थ है तो वेल्थ नहीं है, दोनों भी है तो हैप्पीनेस नहीं है। तो फर्क है ना। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रचना का कितना अंतर है। इतना नशा है, बात तो नशे की है, इतना नशा है कि हम डायरेक्ट परमात्म रचना है। नशा चढ़ा आपको? चेहरा खिल रहा नहीं खिल रहा? क्या नशा रहना चाहिए कि हम डायरेक्ट रचना है परमात्मा की। तो सदा सदा नशा रहता है या कभी कभी नशा चढ़ता है? परसेंटेज में फर्क पड़ जाता है। कभी हंड्रेड परसेंट रहता है तो कभी फिफ्टी परसेंट। लेकिन रहना क्या चाहिए? हंड्रेड परसेंट नशा रहना चाहिए, फिफ्टी परसेंट रहना चाहिए? यानी सदा एक रस रहना चाहिए ना, उससे रस आता रहे, डिवाइड ना हो कहीं पर और। तो चाहिए चाहिए कब तक कहेंगे? सदा नशा रहता है तो फलक से नहीं कहते हो, रहना चाहिए कहते हो, है ना? फलक से कहो, क्या कहो? रहना चाहिए कहते हो, फलक से नहीं कहते हो, रहना चाहिए कहते हो। यही कहते ना, रहना तो चाहिए नशा इतना तो। और बाबा ने कहा तो संपूर्ण बनना अर्थात, तो संपूर्ण बनना अर्थात जिसमें ये चाहिए शब्द समाप्त हो जाए। क्या करेंगे ऐसे हम?
क्या करेंगे आज से हम? ये चाहिए चाहिए शब्द समाप्त होना तो चाहिए, समाप्त हो गया तो ये चाहिए शब्द समाप्त हो जाए, सभी के मुख से ये निकले कि सदा है। क्या निकले? सदा है। उसके लिए कितने वर्ष चाहिए? उसके वर्ष कितने वर्ष चाहिए? बाबा भी चाहिए पूछता है, आपको मना करना चाहिए चाहिए चाहिए, बाबा भी अब चाहिए शब्द पूछता है। कितना ग्रेट है बाबा जी। <laughs> मतलब कितने वर्ष चाहिए? दस चाहिए कि उससे भी ज्यादा व कम चाहिए? पूछ रहा बाबा। परफेक्ट बनने में कितने साल चाहिए? क्यों? क्योंकि तपस्या वर्ष आरंभ हुआ, चलो तपस्या वर्ष चल रहा था ना, तपस्या वर्ष आरंभ किया, अभी तो समाप्ति आ गया, समाप्ति का समय आ गया। लेकिन जब आरंभ किया तो, जब तपस्या वर्ष आरंभ किया तो सबने क्या संकल्प किया? संपन्न बन जाएंगे, यही सोचा था ना, बस इस वर्ष सिर्फ तपस्या करनी है, कोई सेवा नहीं करनी, परफेक्ट बन जाएंगे। वर्ष तो समाप्त हुआ, लेकिन आप संपन्न हो गए या होना है? पूछ रहे बाबा, और वर्ष चाहिए? औरों को चैलेंज करते हो, इस सेकंड में जीवन मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा लो। सब चैलेंज करते हो ना, सेकंड में मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा लो। या कहते हो पच्चीस वर्ष में लो, तो बारह मास में कितने सेकंड, कितने दिन हुए? चेक करो। क्या चेक करोगे? क्या चेक करोगे? एक साल में कितने दिन होते हैं और कितने सेकंड होते हैं, चेक करो। तो सबको संपन्न बन जाना चाहिए या अभी और समय चाहिए? क्या कहते हो? क्या रिजल्ट है? कितने वर्ष चाहिए ये तो बता दो। बाबा कहता कितने वर्ष चाहिए? नहीं तो दूसरा वर्ष समाप्त होगा, फिर यही गीत गाएंगे कि अभी समय चाहिए। ये चाहिए चाहिए का गीत कितने समय का है? पूछ रहे बाबा, ये चाहिए चाहिए का गीत कितने समय का है? गीत का भी तीन या पांच मिनट टाइम होता है ना। तपस्या वर्ष में दृढ़ संकल्प किया या संकल्प किया, दृढ़ता की निशानी है सफलता। फिर तो इस वर्ष और फोर्स की तपस्या चाहिए ना, और पावरफुल तपस्या चाहिए या सेवा करनी है? पूछ रहे बाबा, इस वर्ष तपस्या करनी है सेवा करनी है? दोनों नहीं कर सकते हो। आपका कर्म योगी टाइटल नहीं है, योगी है क्या हो? कर्म योगी हो कि योगी हो? वैसे देखा जाए तो सेवा उसको ही कहा जाता है जिसमें, देखो सेवा क्या है, जिसमें स्व सेवा और सर्व की सेवा समाई हुई हो, ये है सेवा। दूसरों की सेवा करें और अपनी सेवा में अलबेले हो जाएं, केयरलेसनेस आ जाए, तो उसको वास्तव में स्वार्थ, उस, उसको वास्तव में यथार्थ सेवा नहीं कहेंगे। ठीक है जी। अपने लिए आपके पास टाइम नहीं है, अ-, प्रॉपर अमृत वाला नहीं किया, सदा सारा दिन स्वदर्शन नहीं किया, योग नहीं लगाया, मुरली अच्छी तरह नहीं पढ़ी जी, दूसरों की सेवा में बिजी रह गए, वो यथार्थ में सेवा ही नहीं। सेवा की परिभाषा ही है, सेवा के मेवे मिलते हैं, सेवा के मेवे मिलते हैं। सेवा अर्थात, सेवा अर्थात मेवा, फ्रूट। नहीं समझ आया मेवा, तो आपने कहा फ्रूट, फिर हिंदी में बोला फल, यानी प्रत्यक्ष फल, साथ साथ रिजल्ट मिलती है उसकी। सेवा करो, मेवा खाओ। अगर स्व की तरफ अलबेले बन जाते हो तो, जब स्व सेवा में थोड़ी सी केयरलेसनेस आ गई तो वो ही सेवा मेहनत है, खर्चा है, थकावट है, लेकिन प्रत्यक्ष फल सफलता नहीं है। बस सेवा की वो खुशी आनी चाहिए, पर खुशी नहीं आई, थकावट फील हो रही है, है ना, वो खर्चा लग गया, ऐसे कर लिया, ऐसी मेहनत कर ली। पहले स्व को की, पहले स्व को सफलता, साथ में औरों को भी सफलता की अनुभूति हो। खुद पल्ले कुछ होगा तभी दूसरों को देंगे। पहले खुद को इतना बुलंद करो कि फिर लोग पूछे हाँ जी क्या बात है आपके पास। ठीक है, पहले सवेरे 11 बजे तक अपने लिए टाइम, किसी के लिए कोई टाइम नहीं, सिर्फ अपने लिए टाइम करो।
सवेरे अमृत वेला पावरफुल करो, है ना। फिर मुरली को कई बार रिवाइज करके पढ़ो, बाबा का कहने का भाव क्या है, भावनाएं कैसी मैंने रखनी है, सारा मुरली में हो, ठीक है ना। उसके बाद भी सारा दिन कर्म योगी बन के सेवा करो, स्व सेवा में रहो ना, अब सेवा करो, ठीक है ना। फिर शाम को फिर अपने लिए, शाम को फिर अपने लिए बैठ जाओ योग तपस्या के लिए, फिर मुरली का मंथन करो। दिन में सारा दिन कर्मयोगी, सवेरे शाम अपने लिए, यह है बैलेंस। पहले स्व को सफलता, औरों में साथ में औरों को भी सफलता की अनुभूति लगे उनको कि यार वाकई क्या कर रहे हैं। साथ साथ हो दोनों, स्व की भी और सर्व की। स्व को हो और औरों को नहीं हो तो भी यथार्थ सेवा नहीं है। मैं तो बहुत अच्छा चल रहा हूँ, दूसरों को ना हो वो भी ठीक नहीं है, यथार्थ सेवा नहीं है। और औरों को हो स्व को नहीं हो तो भी यथार्थ सेवा नहीं है। सेवा का एक्यूरेसी क्या है? मुझे भी जितना मजा आए दूसरों को भी ऐसा मजा आए, ये है यथार्थ सेवा। तो सेवा में तो सेवा में सेवा और योग दोनों ही साथ साथ क्यों नहीं रहता? उसका कारण क्या है? बाबा की याद में सेवा करो, पूरी याद योग युक्त हो, अब सेवा करो। ऐसा क्यों नहीं होता? इसका कारण क्या है? क्या कारण है इसका? इसका कारण है कि सेवा का प्लान यानी योजना तो बहुत अच्छे अच्छे बनाते हो, लेकिन लेकिन प्लेन यानी स्वच्छ बुद्धि बन प्लान नहीं बनाते। प्लेन नहीं है बुद्धि, प्लेन बुद्धि अर्थात सेवा करते और कोई भी बात बुद्धि को टच नहीं करे। मैं मेरा और कोई भी बात बुद्धि को टच नहीं करे, सब सेवा। यानी सेवा कैसी हो? सिवाय निमित्त भाव और निर्माण भाव। मैं निमित्त हूँ, मैं उसका इंस्ट्रूमेंट हूँ, मुझे कंस्ट्रक्शन के लिए उसने चुना है, बस। निर्माण करते निर्माण स्थिति की कमी हो जाती है। कंस्ट्रक्शन तो करते हैं दूसरे को, पर निर्माण स्थिति की कमी हो जाती है। निर्माण में अपने को मान शान एक्सपेक्ट करते हैं, मुझे भी तो मान शान मिले, ये एक्सपेक्टेशन आ जाती है। इसीलिए निर्माण का कार्य, कंस्ट्रक्शन का कार्य जितना सफल करना चाहते हो उतना सफल नहीं होता।
यानी शुभ भावना व शुभ कामना का बीज, कहते हैं ना शुभ भावना शुभ कामना रखो, उसका बीज ही है निमित्त भाव और निर्माण भाव। क्या है? शुभ भावना शुभ कामना का बेस क्या है, बीज क्या है? निमित्त। मैं तो इंस्ट्रूमेंट हूं और मुझे कोई मान शान के लिए सेवा नहीं करनी है। बाबा ने इंस्ट्रूमेंट बनाया है, बस बाबा ने कहा और मुझे सेवा करनी है, नो एक्सपेक्टेशन। यानी हद का मान नहीं लेकिन निर्माण। इसलिए ये बाबा ने कहा प्रॉब्लम कहाँ है, ये है शुभ भावना शुभ कामना में। इसलिए सेवा के प्लान बनाने के पहले प्लेन बुद्धि बनाना अति आवश्यक है। आपकी कोई अंदर चाहना तो नहीं है, हद की चाहना तो नहीं है, ये चेक करो। नहीं तो प्लान बुद्धि की बजाय वृद्धि की, नहीं तो प्लान बुद्धि की बजाय अगर बुद्धि में और अयथार्थ भाव का किचड़ा मिक्स हो जाता है तो जो सेवा का प्लान बनाते हो, अगर अपना आ गया, मैंपन आ गया उसमें, ये मतलब किचड़ा है, मैं मेरेपन का किचड़ा अगर उसमें आ गया, हद का कोई किचड़ा आ गया, तो क्या होता है? तो जो सेवा के प्लान बनाते हो उसमें भी रतन जड़ित के साथ साथ पत्थर भी जड़ जाता है। रतन जड़ित के साथ साथ पत्थर जड़ जाते हैं। रतन और पत्थर मिक्स हो जाते हैं। नौ रतन जड़ेंगे तो एक पत्थर मिक्स करेंगे। कोई भी चीज में नौ रियल हो और एक आर्टिफिशियल हो तो वैल्यू क्या होगी? नौ तो प्योर है ना, एक ही इम्प्योर है, तो वैल्यू क्या होगी? और ही लेने वाले के भी संकल्प चलेंगे कि ये नौ भी रियल है या ये भी मिक्स है, नहीं। इसलिए सेवा के प्लान के साथ साथ प्लेन बुद्धि का अटेंशन पहले रखो। कोई हद का मान शान तो नहीं चाहिए मुझे, नाम मान शान के लिए तो मैं काम कर रहा हूँ। ये पहले बुद्धि में ये है प्लेन बुद्धि।
अगर प्लेन बुद्धि है और सेवा का प्लान इतना बड़ा नहीं भी है, बहुत बड़ी प्लानिंग नहीं कर रहे आप, फिर भी प्लेन बुद्धि वाले को नुकसान नहीं है, बोझ नहीं है। सेवा का फायदा चलो कम है, लेकिन नुकसान तो नहीं कहेंगे ना। मिक्सचर बुद्धि में तो नुकसान ही है, मिक्सचर बुद्धि में तो नुकसान है। इसलिए ये वर्ष भी तपस्या का करेंगे, एक साल और चाहिए तपस्या का। सेवा में तो कहते हो कि नीचे आ जाते हैं, सेवा में जितने बिजी हो जाते हैं फिर अपना स्व सेवा होती नहीं, नीचे आ जाते हैं। तो क्या करेंगे? सिर्फ तपस्या करेंगे, सिर्फ तपस्या करेंगे यानी स्व सेवा करेंगे। तो बाबा ने कहा जब स्वयं संपन्न बनो, खुद परफेक्ट बनो, तभी तो विश्व परिवर्तन का कार्य भी संपन्न होगा। आप सबके संपन्नता की कमी के कारण विश्व परिवर्तन का कार्य संपन्न होने में रुका हुआ है। विनाश की पूरी तैयारी हो चुकी है, स्थापना की तैयारी अभी पूरी नहीं हुई है, उसीलिए काम रुका हुआ है। प्रकृति दासी बन आपकी सेवा के लिए इंतजार कर रही है। प्रकृति वेट कर रही है आपकी, आप महान आत्माओं की, डायरेक्ट परमात्मा संतानों की वेट कर रही है। मैं कब ये सारा कुछ हलचल लाऊं, एक नया नई दुनिया बना दूं, सतयुग ले आऊं, ओरिजिनल दुनिया बना दूं। कि ब्राह्मण आत्माएं ब्राह्मण सो फरिश्ता और फिर फरिश्ता सो देवता बने। तो हम, तो हम दिल व जान सिक व प्रेम से सेवा करें। क्यों? क्योंकि सिवाय फरिश्ता बने देवता बन ही नहीं सकते। ब्राह्मण से फरिश्ता बनना ही पड़े। और फरिश्ता का अर्थ ही है, फरिश्ता का अर्थ ही है जिसका पुरानी दुनिया, सुनो फरिश्ता किसे कहेंगे? जिसका पुरानी दुनिया पुराने संस्कार, पुरानी देह के प्रति कोई आकर्षण का रिश्ता नहीं, न अपनी देह से, न देह के संबंधों से, न पुरानी देह के वस्तुओं से, वैभवों से और अपने पुराने संस्कारों से कोई आकर्षण का रिश्ता नहीं। तीनों में पास चाहिए, देह, देह की दुनिया और संस्कार, तीनों से मुक्त, तीनों से मुक्त, मतलब तीनों से कोई दुख ना मिले आपको। वैसे भी ड्रामा में पहले मुक्ति का वर्षा है, पहले दुखों से मुक्त हो जाएंगे जब परम धाम जाएंगे, फिर जीवन मुक्ति का, फिर ऐसा जीवन मिलेगा जहां पर दुखों से मुक्त होंगे, ऐसी दुनिया मिलेगी। माया वाया मुक्ति धाम के, वाया मुक्ति धाम के आप जीवन मुक्ति में नहीं जा सकते। तो फरिश्ता, तो फरिश्ता अर्थात मुक्त, और मुक्त फरिश्ता सो जीवन मुक्त देवता बनेगा। तो कितने परसेंट फरिश्ता बने हो बताओ जी, कितने परसेंट फरिश्ता बने हो कि ब्राह्मण बनने में ही खुश हो? चल बाबा के बच्चे ब्राह्मण बन के इतने ही बहुत है, इसमें खुश हो? फरिश्ता बनना अर्थात अव्यक्त फरिश्ता स्वरूप ब्रह्मा बाप से प्यार हो। जिसका फरिश्ता स्थिति से प्यार नहीं तो ब्रह्मा बाप नहीं मानता है कि मेरे से प्यार है। क्योंकि प्यार का अर्थ ही है, प्यार किसे कहते हैं? प्यार का अर्थ ही है समान बनना। जैसा वो करता है, जैसा वो खाता है, पीता है, रहता है, कपड़े पहनता है, वैसी चीज़ अच्छा लगता है। तेरा बहाना मीठा लगे, जो तुम करते हो वही अच्छा लगता है। ये है प्यार की निशानी। तो प्यार का अर्थ ही है बाबा के समान बनना। ब्रह्मा बाप फरिश्ता है ना, फरिश्ता बन। आप सबको फरिश्ता बनाने के लिए फरिश्तों की दुनिया में रुके हुए हैं। ब्रह्मा बाबा सूक्ष्म वतन हमारा इंतजार कर रहे हैं, पर परम धाम नहीं गया कोई भी, अभी हमारे इंतजार कर रहे हैं। सिर्फ सिर्फ मुख से नहीं कहो कि बाप से बहुत प्यार है।
सिर्फ मुख से मत कहो कि हमें बाबा से बहुत पा प्यार है, क्या वर्णन करेगी कितना प्यार है, ऐसे मुख से ना बोलो। लेकिन ब्रह्मा बाप सिर्फ कहने से खुश नहीं होते, बनने से होते हैं। ठीक है, उनके जैसा बनना है तब खुश होंगे ब्रह्मा बाबा। कहने वाले तो भगत भी बहुत हैं, कितने प्यार के गीत गाते हैं, इतने प्यार के गीत गाते हैं जो अनेकों को हंसा भी देवे तो रुला भी देवे। नहीं, ऐसे ऐसे गीत बनाए भक्तों ने बनाए हुए हैं, हंसा भी देते हैं और रुला भी देते हैं। ये सब है कहने वाले, भगत सब है कहने वाले, और आप हो बनने वाले। अगर सिर्फ कहते रहते हैं तो समझो, तो समझो अभी भक्ति का अंश रहा हुआ है। ज्ञानी तू आत्मा, यानी बिल्कुल एनलाइटेंड हो गई है सोल। योगी तू आत्मा नहीं कहेंगे, लेकिन भगत योगी आत्मा कहेंगे। जागे नहीं हो अभी पूरी तरह से, भगत योगी आत्मा कहेंगे। अब क्या करेंगे? अब क्या करेंगे? कोई नवीनता दिखाएंगे या जैसे इस वर्ष किया वही करेंगे? ऐसा भी समय आएगा जो बाप दादा उन्हों से ही मिलेंगे। ध्यान रखना, अभी समय ऐसा आ रहा है कि बाप दादा उन्हों से ही मिलेंगे जो करने वाले हैं, जो बनने वाले हैं, सिर्फ कहने वाले नहीं। अभी तो सभी को अलाउ कर देते हैं, भावना वाले भी आ जाओ और ज्ञानी योगी तू आत्मा भी आ जाओ। नहीं, अभी तो बाबा मिलन में भावना भी आपकी है बाबा के लिए, ठीक है चलो आ जाओ, लेकिन समय परिवर्तन होना ही है, इसलिए अपने ऊपर और 10 गुना अंडरलाइन करके परिवर्तित होकर दिखाओ। अब तो बाबा कहते हैं चेंज हो जाओ, 10 गुना अंडरलाइन करो इस बात को।
फिर बाप दादा को उल्हाना नहीं देना कि ऐसे कैसे होगा, ऐसे क्यों किया। बाबा पहले बोल रहे हैं, बाद में मत कहना। आप पुरुषार्थ में स्ट्रिक्ट नहीं होते हो, बिल्कुल स्ट्रिक्टनेस चाहिए पुरुषार्थ में, चेक एंड चेंज। आप पुरुषार्थ में स्ट्रिक्ट नहीं होते हो तो बाप को स्ट्रिक्ट होना ही पड़ेगा। आज बाबा साफ साफ कह रहे हैं, आप पुरुषार्थ में स्ट्रिक्ट नहीं होते हो तो बाप को तो होना पड़ेगा। अभी तो बाप के प्यार स्वरूप से चल रहे हो, अभी तो बाप के प्यार स्वरूप से चल रहे हो, पल रहे हो, लेकिन सतगुरु, सच्चा गुरु का रूप अभी धर्मराज नहीं है, बाप नहीं है, अभी सतगुरु कह रहा है। सतगुरु की आज्ञा सिर माथे गाया हुआ है। अभी तो बाप दादा मीठे बच्चे, प्यारे बच्चे कह करके चला रहे हैं। अगर प्यार है, बाबा मिलन की प्यास है, तो समान बनकर मिलो। ये सतगुरु का ऑर्डर है। क्या कह रहे हैं? सच्चे गुरु का, सच्चे बनो और फिर मुझसे मिलो। महान अंतर में नहीं मिलो, समान बनकर मिलन में बहुत मजा है। ये मजा और ही है। जब बाप समान बन जाएंगे ना, फिर मिलोगे तो ये मजा और ही है। अच्छा, बाप से मिल लिया, मिल लिया बाबा से, दृष्टि ले लिया, वहां गए तो फिर कोई कमजोरी आ गई, शक्ति मिली और काम में लाई, एक दो बार विजयी बने, फिर कमजोर बन गए। बाबा मिलन किया, पूरी तैयारी की, फर्स्ट क्लास रहे, फिर आके कमजोर बन गए। तो ये अपने प्रकार का मिलन है, ये आपका अपना स्टाइल है मिलन का। इतना तो ठीक रहे ना तो थोड़ी सी कमी होगी, लेकिन यथार्थ प्यार, यथार्थ मिलन इससे बहुत ऊंचा है, बहुत बहुत प्यारा है। उसका अनुभव करो। जब आप समान बन जाएंगे, कोई कमी कमजोरी नहीं रहेगी, फिर देखो क्या मज़ा आता है मिलन मनाने का।
क्योंकि सतगुरु की कोई ने आज्ञा नहीं मानी तो सतगुरु तो है ना। बाप के आगे तो बच्चों के नाज लाड़ कोड़ चलते हैं। अगर बाप से सच्चा प्यार है, अगर बाप से सच्चा प्यार है तो इस वर्ष में फरिश्ता समान बनकर दिखाओ। बाबा सच्चा प्यार है तो इस वर्ष क्या करना है? फरिश्ता समान बनकर दिखाओ। अभी इतने सब मिलने के लिए आए हैं, बहुत अच्छा है, लेकिन और अच्छे ते अच्छा करना है। प्यार करना और नि-, प्यार निभाना अंतर है। प्यार करना सबको आता है, पर प्यार निभाना अंतर है ना। करने वाले तो सभी हो, अगर प्यार नहीं होता तो इतने सब बाबा मिलन में क्यों आते? लेकिन करना और निभाना इसमें अंतर हो जाता है। प्यार करने वाले अनेक होते हैं और निभाने वाले कितने होते हैं? तो आप निभाने वाले हो, निभाने वाले फिर चाहिए चाहिए नहीं कहेंगे। निभाने वाले चाहिए चाहिए नहीं कहेंगे। प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल है, सिर्फ मुख से नहीं। सुनाया ना कि तपस्या के चार्ट में भी अपने को मार्क्स सर्टिफिकेट देने वाले बहुत हैं। तपस्या के बाद चार्ट लिखते ना, बड़े नंबर देते हैं अपने को, 10 में से 6 नंबर, 9 नंबर, 8 नंबर देने वाले बहुत हैं। लेकिन सर्व के, लेकिन सर्व के संतुष्टता का सर्टिफिकेट कोई कोई को प्राप्त होता है। अपना चार्ट दे दे कि मैं तो बहुत ठीक रहा, लोग बोले दुनिया वाले आपसे संतुष्ट हैं, बाबा का परिवार आपसे संतुष्ट है, है ना, वो चाहिए कोई कोई को प्राप्त होता है। चार्ट रखने वाले भी बहुत निकले, अपने को अच्छे ते अच्छा सर्टिफिकेट देने वाले भी बहुत निकले। बाबा ने चार्ट देखा सबका, अपने को बड़ा अच्छा सर्टिफिकेट दिया। चार्ट रखने वाले भी बहुत निकले, अपने को अच्छे ते अच्छा सर्टिफिकेट देने वाले भी बहुत निकले। चलो बहुत नहीं है लेकिन कुछ तो है।
सेकंड नंबर वाले बहुत हैं, लेकिन लेकिन सबके मुख से ये निकले, सब कहे, आप अपने आप से मुंह मियाँ मिट्ठू ना बनो, हमारा चाट बहुत अच्छा है। सबके मुख से ये निकले कि हाँ ये नंबर वन है। ठीक है, ये बाबा को सर्टिफिकेट चाहिए। लोग कहे, बाकी कहे हाँ कि ये नंबर वन है। सबके दिल से ये दुआओं का सर्टिफिकेट मिले, इसको कहेंगे नंबर वन। दिल से अगर आपको कोई कह रहे हैं ना हाँ जी बहुत अच्छे हैं, ये आपको सर्टिफिकेट मिल गया, दुआएं मिल गई उसकी। कई बच्चे कहते हैं हम तो ठीक है, चलो छोड़ते नहीं बाबा किसी को भी। कई बच्चे क्या कहते हैं हम तो ठीक हैं, लेकिन कोई कोई आत्मा का कोई कड़ा हिसाब है हमारे से, जो कितना भी उसको संतुष्ट करते लेकिन वो संतुष्ट नहीं होता। होता है ना ऐसा भी कहीं होगा। बाप दादा ने पहले भी कहा था कि अगर अगर ऐसा कोई कड़ा हिसाब किताब है भी तो भी कम से कम 95%, 95% सर्टिफिकेट मिलने ही चाहिए। 5% का कड़ा हिसाब किताब है वो भी माफ है, वो भी माफ कर दिया बाबा ने। लेकिन 95% दिल से दुआएं दें। कई ऐसे कहते हैं कि सबसे संतुष्ट कौन है, ऐसा तो एक भी नहीं दिखाई देता। ये कहते हैं ना, बताओ हमें सबसे संतुष्ट कौन है, हमें तो ऐसा एक भी नहीं दिखाई देता। बड़ों के लिए भी सोचते हैं कि इनसे ही नाराज है तो हमसे हुए तो क्या बड़ी बात है। बड़ों से भी नाराज हो जाते हैं, हमसे भी हो गए तो क्या बड़ी बात है। लेकिन उन्हों से 95% दिल से राजी है। बड़ों की बात दूसरी है। क्यों? बड़ों को जज बनना पड़ता है, तो दो में से एक की बात ही हाँ करेंगे, है ना, दो में से एक की बात ही हाँ करेंगे, वो कहेंगे बहुत अच्छे, और जिसको ना करेंगे वो कहेंगे ये भी अच्छे नहीं है। अगर किसी की बात मान ली है ना, किसी को मधुबन लेके सबको लेके तो कहेंगे बहुत अच्छे है, जिसको नहीं लेके वो कहेंगे ये भी ऐसे ही है, ऐसे ही होगा ना। तो बाबा ने कहा तो जज एक को ही क-, तो जज एक को हाँ करेगा या दोनों को? तो ये बातें ही अलग बात, ये बात ही अलग है। लेकिन दिल की तपस्या, दिल का प्यार, निमित्त भाव और शुभ भाव। दिल का प्यार क्या है? मैं निमित्त हूं, और शुभ भाव, वो सर्टिफिकेट सामने देखो, भावना क्या थी पीछे से, भावना क्या है, इंटेंशन क्या है उसकी, वो देखो। ये नहीं कॉपी करो कि बड़ों से भी संतुष्ट नहीं है, हम तो पास हो जाएंगे, ऐसे नहीं सोचो। पचानवे प्रतिशत अगर संतुष्ट है तो नंबर मिल जाएगा। समझे? समझे? अच्छा अच्छा, चारों ओर के आदि पिता के आदि रचना, डायरेक्ट रचना, श्रेष्ठ आत्माएं, सर्व जीवन मुक्त का वर्षा, अनेक जन्म प्राप्त करने वाली आत्माएं, सर्व ब्राह्मण सो फरिश्ता, फरिश्ता सो देव आत्मा बनने वाली अधिकारी आत्माएं, सदा प्लान प्लेन बुद्धि बन सेवा के प्लान में सफलता प्राप्त करने वाली आत्माएं, बाप से सच्चा स्नेह, सच्चा प्यार निभाने वाली सर्व समीप आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते जी। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो आज का वरदान है कंट्रोलिंग पावर द्वारा सब कुछ पॉसिबल है। कैसे? जब कंट्रोलिंग पावर आ जाएगी तो कंट्रोलिंग पावर द्वारा तूफान को भी तोहफा बनाने वाले यथार्थ योगी भव। कौन आजम? यथार्थ योगी, एक्यूरेट योगी। कैसे? हमने तूफान को भी तोहफा बना दिया, इतनी बड़ी बात थी उसको भी अच्छा बना दिया। कैसे? कंट्रोलिंग पावर द्वारा। बाबा ने कहा यथार्थ वह सच्चा योगी वो है जो अपनी बुद्धि को एक सेकंड में जहां और जब लगाना चाहे वहां लगा सके।
परिस्थिति हलचल की हो, माहौल ही खराब हो, वायुमंडल तमोगुणी हो, सारा ही बुरा हाल है, माया अपना बनाने का प्रयत्न कर रही हो, फिर भी सेकंड में एकाग्र हो जाना, यह है याद की शक्ति। कितना भी व्यर्थ संकल्पों का तूफान हो, लेकिन सेकंड में, लेकिन सेकंड में तूफान आगे बढ़ने का तोहफा बन जाए, ऐसी कंट्रोलिंग पावर हो, ऐसी शक्तिशाली आत्मा कभी ये संकल्प नहीं लाएगी कि चाहते तो नहीं है लेकिन हो जाता है, है ना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, चाहते तो नहीं है, पता नहीं कैसे हो जाता है, है ना। ये नहीं कह सकते। उसके लिए क्या चाहिए? स्लोगन, योग युक्त और युक्ति युक्त कर्म करने वाले ही विघ्न प्रूफ बन सकते हैं। बाबा की याद से भरपूर हो जाओ और बड़े जो बाबा ने तरीके समझाए हुए हैं उसके हिसाब से कर्म करोगे तो विघ्न प्रूफ बन सकते हैं। ओम शांति।